चाहे होली हो या दिवाली या फिर गनेश चतूर्थी या नवरातरी अमबानी परिवार हर त्योहार को बहुती हर्शोलास के साथ सेलिब्रेट करता है। जी हाँ अमबानी फैमिली में हर साल गनेश उत्सफ की तरह ही नवरातरी की धूम भी देखने को मलती है। इस दोरान वो मतारानी की विधी विधान से पूझा पाठ करने के साथ साथ करबा तक का आयोजन करते हैं। जी नीता अमबानी बेहत खुबसूरत लग रही है। उनके साथ अमबानी परिवार की दूसरी महिलाएं भी दिख रही है। बता दे कि अमबानी परिवार की जड़ें गुजरात से जुड़ी हुई है। मुकेश और अनिल अमबानी के पिता धीरू भाई का पुष्टैनी घर गुजरात के चोरवाडा गाव में है जिसे धीरू भाई की याद में अब धीरू भाई अमबानी मेमोरियल बना दिया गया है। हाला कि अमबानी परिवार अब गुजरात में ना रहने के बाद भी अपने संसकारों और त्योहारों को नहीं भूला है। करने के साथ साथ गरबा भी खेलते हैं। इस खास मौके पर नीतामबानी अपने डांस से लोगों का खूप मनोरंजन करती है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि नीतामबानी एक प्रोफेशनल क्लासिकल डांसर है। ऐसे में वो अपने घर के हर फंक्शन में ही डांस कर इसे और ज्यादा रोमांचिक बना देती है। बता दें कि अमबानी फैमिली बेहद ही धार्मिक हैं। इनके यहां नवरात्री ही नहीं बलकि हर साल गनेच उटसफ भी बेहद ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस बार भी अमबानी फैमिली ने जोर शोर से बपा का स्वागत किया था। इनके चांदी, सोने और अन्य धातु प्रदार्थों से अच्छी तरह से सजाए गए सिंहासनों पर बिठाया गया था। सिंहासन फूलों की सजावट से सजाए गए थे। यह तस्वीरे मंत्र बुक्त करने वाली हैं। वही अब इंतजार है अंबानी के यहां देवाली सेलिब्रेशन का। उमीद है हर साल की तरहा इस साल भी अंबानी परिवार के यहां दिवाली की धूम देखने को मिलेगी। विरॉए पोर एट्वेट्वेट्वीवर